प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। आशा करती हूँ कि आप सब तंदुरुस्त होंगे और पढ़ाई के प्रति आप सबका उत्साह कायम होगा। आज हम छठी कक्षा के विज्ञान का ग्यारहवां अध्याय प्रकाश, छायाएं एवं परावर्तन पढ़ेंगे। बच्चों, सबसे पहले हम यह जानेंगे कि हमने पहले क्या सीखा। विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को देखने के लिए हमें किसकी ज़रूरत होती है? क्या आप रात्रि के समय पूर्ण अंधेरे कमरे में रखी हुई किसी भी वस्तु को देख पाते हैं? क्या वस्तु की छाया से उसकी आकृति का अनुमान लगाया जा सकता है? कांच जैसे पदार्थों को क्या कहा जाता है? आज हम क्या सीखेंगे? पारदर्शी, अपारदर्शी तथा पारभासी वस्तुएं, दर्पण तथा परावर्तन। सबसे पहले हम यह जानेंगे कि प्रकाश किसे कहते हैं। क्या आप जानते हैं? प्रकाश ऊर्जा का एक रूप है जो हमें वस्तुओं को देखने में सहायता करता है। दीप्त पिंड किसे कहते हैं? जो वस्तुएं सूर्य की तरह स्वयं प्रकाश का उत्सर्जन करती हैं, उन्हें दीप्त पिंड कहते हैं, जैसे सूर्य, बल्ब। अदीप्त वस्तुएं अथवा पिंड किसे कहते हैं? जो वस्तुएं स्वयं प्रकाश का उत्सर्जन नहीं करती, उन्हें अदीप्त वस्तुएं कहते हैं। उदाहरण, लकड़ी, कुर्सी और मेज आदि। बच्चों, अब हम जानेंगे कि पारदर्शी, अपारदर्शी तथा पारभासी वस्तुएं किसे कहते हैं। वह वस्तुएं जो स्वयं में से प्रकाश को पूर्ण, आंशिक रूप से या नहीं निकलने देती, इसके आधार पर हम वस्तुओं को पारदर्शी, अपारदर्शी तथा पारभासी तीन समूहों में बांटते हैं। जिन वस्तुओं में से प्रकाश आर पार हो जाता है, उन वस्तुओं को पारदर्शी वस्तुएं कहा जाता है। प्रकाश जब पारदर्शी वस्तु पर पड़ता है तो प्रकाश उस वस्तु के अंदर से होकर दूसरी ओर चला जाता है। इस कारण हम पारदर्शी वस्तुओं के आर-पार देख पाते हैं। कांच, शुद्ध वायु और शुद्ध पानी पारदर्शी वस्तुओं की उदाहरणें हैं।
वह वस्तुएँ जिनमें से प्रकाश नहीं निकल सकता, उन्हें अपारदर्शी वस्तुएँ कहते हैं, जिसके कारण हम उन वस्तुओं के आर-पार नहीं देख सकते। जब किसी अपारदर्शी वस्तु पर प्रकाश डाला जाता है तो इसकी छाया वस्तु के दूसरी ओर बनती है। लकड़ी, धातुएँ, गहरे रंग का प्लास्टिक, पत्थर आदि अपारदर्शी वस्तुएँ की उदाहरणें हैं। कुछ वस्तुओं के आर-पार तो देख सकते हैं, लेकिन बहुत स्पष्ट दिखाई नहीं दे सकता। ऐसी वस्तुओं को पारभासी वस्तुएँ कहा जाता है। तेल लगा हुआ फिल्टर पत्र, बटर पत्र या ट्रेसिंग पत्र पारभासी वस्तुओं की उदाहरणें हैं। छायाएँ वास्तव में क्या होती हैं? छायाओं के बारे में समझने के लिए हम एक क्रियाकलाप करेंगे। आप प्रत्येक अपारदर्शी वस्तु को धूप में जमीन से कुछ ऊंचाई पर एक-एक करके पकड़िए। धरती पर आप क्या देखते हैं? आप जानते हैं कि धरती पर बने ये गहरे काले धब्बे वस्तुओं की छाया के कारण हैं। कभी-कभी आप वस्तु की छाया देखकर वस्तु को पहचान सकते हैं। मैदान में कागज की एक शीट बिछाइए। किसी सामान्य जानकार अपारदर्शी वस्तु को किसी ऊंचाई पर हाथ में इस प्रकार पकड़िए कि उसकी छाया जमीन पर बिछी कागज की शीट पर पड़े। जब आप वस्तु को पकड़े हुए हों तो उस समय अपने किसी मित्र से छाया की बाहरी रेखा खींचने के लिए कहिए। इसी प्रकार अन्य वस्तुओं की छायाओं की बाहरी रेखाएँ खींचिए। अब आप छायाओं की बाहरी रेखाएँ देखकर वस्तुओं को पहचानने का प्रयत्न कीजिए। आप कितनी वस्तुओं को सही पहचान सकते हैं? क्या आप अपनी छाया किसी अंधेरे कमरे में अथवा रात्रि में जब कोई प्रकाश नहीं होता है देखते हैं? क्या आपको उस समय भी कोई छाया दिखाई देती है जब कमरे में प्रकाश स्रोत के अतिरिक्त अन्य कुछ नहीं होता है? ऐसा प्रतीत होता है कि छाया देखने के लिए हमें कोई प्रकाश स्रोत तथा प्रकाश के पथ में कोई अपारदर्शी वस्तु चाहिए। छाया केवल पर्दे पर ही दिखाई दे सकती है। जमीन, कमरे की दीवार, इमारतें अथवा इस प्रकार की अन्य सतहें आपको दैनिक जीवन में दिखाई देने वाली अनेक छायाओं के लिए पर्दे की तरह कार्य करती हैं।
छायाओं से हमें वस्तुओं की आकृतियों के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त होती है। कभी-कभी तो छाया हम सभी को वस्तु की आकृति के बारे में भ्रमित भी कर सकती है। हम अपने हाथों से बनाकर विविध जानवरों की छाया होने का भ्रम उत्पन्न कर सकते हैं। सूची छिद्र कैमरा। आओ बच्चों, अब हम एक सूची छिद्र कैमरा बनाना सीखते हैं। सूची छिद्र कैमरा बनाने के लिए हमें दो बॉक्स की आवश्यकता है। एक बॉक्स दूसरे बॉक्स में आसानी से खिसक सके। दोनों बॉक्सों का एक-एक छोटा फलक काट दें। बड़ा बॉक्स लेकर इसके छोटे फलक के बीचों-बीच एक छोटा छिद्र बनाइए। इसी प्रकार छोटे बॉक्स के दूसरे छोटे फलक पर एक वर्गाकार आकृति काटिए। इस कटे भाग पर ट्रेसिंग पेपर चिपकाकर ढक दें। छोटे बॉक्स को बड़े बॉक्स में इस प्रकार खिसकाइए कि छोटे बॉक्स का पारभासी ट्रेसिंग पेपर वाला पर्दा बड़े बॉक्स के भीतर हो। आओ बच्चों, अब आपका यह सूची छिद्र कैमरा उपयोग के लिए तैयार है। प्रकाश सदैव सरल रेखा में गति करता है। यह क्रिया करने के लिए पाइप का एक छोटा टुकड़ा या रबड़ की लंबी नली लें। कमरे में एक तरफ एक मोमबत्ती जलाकर मेज के ऊपर रखें। अब कमरे में दूसरी तरफ खड़े होकर पाइप से मोमबत्ती को देखें। क्या मोमबत्ती दिखाई देती है? जब आप मोमबत्ती को देख रहे हों तब पाइप को थोड़ा सा मोड़िए। क्या अब आपको मोमबत्ती दिखाई दे रही है? पाइप को अपने दाईं या बाईं ओर घुमाइए। क्या अब आप मोमबत्ती को देख सकते हैं? आप इससे क्या निष्कर्ष निकालते हैं? यह दर्शाता है कि प्रकाश सदैव सरल रेखा में गमन करता है। दर्पण तथा परावर्तन। दर्पण का उपयोग अपना चेहरा देखने के लिए करते हैं, जो कि दर्पण में अपने चेहरे का परावर्तन है। हम दर्पण के सामने रखी हुई वस्तुओं का परावर्तन देख सकते हैं। आओ दर्पण परावर्तन को हम कुछ क्रियाओं द्वारा देखते हैं। यह क्रियाकलाप रात्रि के समय अथवा एक अंधेरे कमरे में किया जाना चाहिए। अपने किसी मित्र से कहिए कि वह एक हाथ में दर्पण लेकर कमरे के एक कोने में खड़ा हो जाए।
एक हाथ में टॉर्च लेकर आप कमरे के दूसरे कोने में खड़े हो जाएँ। टॉर्च के कांच को अपनी उंगलियों से ढक लीजिए तथा टॉर्च को जलाएँ। किरण पुंज प्राप्त करने के लिए अपनी उंगलियों के बीच कुछ जगह छोड़ें। प्रकाश पुंज को आपके मित्र के द्वारा पकड़े हुए दर्पण पर डालिए। क्या आप दूसरी तरफ़ प्रकाश का धब्बा देखते हैं? अब टॉर्च की दिशा इस प्रकार समायोजित कीजिए कि प्रकाश का धब्बा कमरे में खड़े किसी दूसरे मित्र के ऊपर पड़े। यह क्रियाकलाप सुझाता है कि दर्पण अपने ऊपर पड़ने वाले प्रकाश की दिशा को बदल देता है। यहाँ वर्णन किया गया क्रियाकलाप यह दर्शाता है कि प्रकाश सरल रेखा के अनुदिश गमन करता हुआ दर्पण से परावर्तित हो जाता है। एक और क्रियाकलाप से दर्पण तथा परावर्तन को समझते हैं। एक बड़ी थर्मोकॉल की शीट के एक किनारे पर एक कंघी तथा इसके दूसरे किनारे पर दर्पण लगाएँ। दर्पण तथा कंघी के बीच कागज़ की गहरी रंगीन शीट बिछाइए। कंघी के सामने टॉर्च से प्रकाश की किरणें डालें। आप क्या देखते हैं? क्या आप कंघी जैसा पैटर्न नोट करते हैं? इस क्रियाकलाप से हमें यह ज्ञात होता है कि प्रकाश किस प्रकार गमन करता है तथा यह किस प्रकार दर्पण से परावर्तित होता है। दोहराई, जब प्रकाश के पथ में कोई अपारदर्शी वस्तु आ जाती है तो छाया बनती है। प्रतिबिंब छाया से बहुत भिन्न होता है। जो वस्तुएँ स्वयं प्रकाश उत्सर्जित करती हैं, उन्हें दीप्त वस्तुएँ कहा जाता है। दर्पण तथा परावर्तन से हमें स्पष्ट प्रतिबिंब प्राप्त होता है। साफ़ वायु, शुद्ध पानी और कांच पारदर्शी वस्तुओं की उदाहरणें हैं। सूची छिद्र कैमरा में प्रतिबिंब तब ही संभव है जब प्रकाश केवल सरल रेखा में चलता है। आओ बच्चों, अब मैं आप लोगों से कुछ प्रश्न पूछूँगी और आशा करती हूँ कि आपको इनके उत्तर आते ही होंगे। सबसे पहले हम मिलान करेंगे। दीप्त, अदीप्त, पारदर्शी, अपारदर्शी, पारभासी। दूसरी ओर हमारे पास कांच की खिड़की, चंद्रमा, लोहे का टुकड़ा, कोहरा एवं सूर्य। अब हम इन वस्तुओं का सही मिलान करेंगे। तो इनमें से दीप्त वस्तु कौन सी है? सूर्य। अदीप्त वस्तु कौन सी है? चंद्रमा।
पारदर्शी वस्तु कौन सी है? कांच की खिड़की। अपारदर्शी लोहे का टुकड़ा और पारभासी कोहरा। अब मेरा दूसरा प्रश्न, पारभासी वस्तुएँ किसे कहते हैं? पारभासी वस्तुएँ प्रकाश के कुछ भाग को ही अपने से होकर जाने देती हैं। इनके उदाहरण हैं बटरपत्र तथा कोहरा। मेरा अगला प्रश्न है, सूची छिद्र कैमरा प्रकाश के किस सिद्धांत पर आधारित है? सूची छिद्र कैमरा यह सिद्ध करता है कि प्रकाश केवल सरल रेखा में गमन करता है। मेरा अगला प्रश्न, छाया कैसे बनती है? जब प्रकाश के पथ में कोई अपारदर्शी वस्तु आ जाती है तो छाया बनती है। अगला प्रश्न, पारदर्शी एवं अपारदर्शी वस्तुओं में अंतर बताएँ। पारदर्शी वस्तुएँ प्रकाश को अपने में से होकर जाने देती हैं तथा हम इनके दूसरी ओर रखी वस्तुओं को स्पष्ट देख सकते हैं, जबकि अपारदर्शी वस्तुएँ प्रकाश को अपने में से होकर नहीं जाने देती तथा हम इनके दूसरी ओर रखी वस्तुओं को नहीं देख सकते। बच्चों, इसी के साथ हमारा यह अध्याय समाप्त होता है। आशा करती हूँ कि आप सबको यह अध्याय समझ आ गया होगा। बच्चों, तंदुरुस्त रहें, पढ़ते रहें और बढ़ते रहें। धन्यवाद।